नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है एक बार फिर से अपने चैनल पर। आज हम कढ़ाई में बनाएंगे ढेर सारे नान, बहुत ही सॉफ्ट और बहुत ही बढ़िया नान बनाएंगे जो बिल्कुल कच्चे भी नहीं होंगे। और कढ़ाई में बनाएंगे तो ये फटाफट बन भी जाते हैं, यानी एक बार में आप ढेर सारे नान बना सकते हैं। तो घर पर अब कोई दिक्कत नहीं होगी, ज़रूर एक बार ट्राई कीजिएगा इस रेसिपी को। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। तो एक बड़ा बर्तन ले लीजिए, कोई गहरा बर्तन या फिर थाली। इसमें हम ले रहे हैं मैदा यहाँ पर, तो नान मैदा से ही बनता है तो मैदा ले रहे हैं। लेकिन अगर आप मैदा अवॉइड करना चाहते हैं तो आप यहाँ गेहूं का आटा ले सकते हैं पूरा, या फिर आधा गेहूं का आटा आधा मैदा कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर दो कप लिया हुआ है मैदा, थोड़ा सा नमक डाल दिया है और डाल रही हूँ यहाँ पर आधा चम्मच इनो है ये। हम यहाँ पर yeast या soda का इस्तेमाल नहीं करेंगे क्योंकि उसमें काफ़ी टाइम लगता है और अभी सर्दी का टाइम है तो फर्मेंटेशन भी सही से नहीं हो पाता। तो इनो डालने से बहुत ही जल्दी होता है और आप देखेंगे कि कितने बढ़िया नान जो है बनकर तैयार हुए हैं। चार चम्मच के लगभग यहाँ दही डाल दिया है मैंने, ज़्यादा गाढ़ा दही नहीं डाला है, यानी कि दही का जो थोड़ा सा ऊपर का पानी होता है ना, हल्का खट्टा खट्टा, वो डाला है, जिससे कि नान में एक नेचुरल खटास सी महसूस हो। जब आप खाएं तो उसका फ्लेवर आए। अच्छी तरीके से इसे थोड़ा सा मिक्स कर लीजिए इनो वगैरह को। अब हम यहाँ पर दो टीस्पून यानी दो छोटी चम्मच रिफाइंड ऑयल डाल लेते हैं। इससे जो है वो नान है ना बहुत ज़्यादा आपका खींचेगा नहीं, यानी खाने में आपको सॉफ्ट लगेगा। आप थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए आप चाहे तो हल्का गुनगुना पानी भी इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर दूध वगैरह का भी इस्तेमाल यहाँ पर कर सकते हैं, पर ज़्यादा झंझट नहीं करेंगे। यहाँ पर सिंपल एकदम बना रहे हैं, डेली के खाने के लिए बना रहे हैं, तो इस तरह से आप बना के देखिएगा, बहुत ही कमाल के नान बनकर तैयार होते हैं। आटा जो है हमारा वो लग गया है, इसे बर्तन से कवर कर देंगे और 10 से 15 मिनट के लिए रख देंगे। अगर आपके पास टाइम है तो फिर आधा एक घंटे के लिए किसी गर्म जगह पे छोड़ सकते हैं। तो बस देखिए आधे घंटे बाद मैं इसको ले आई हूँ और ये हल्का सा फूल भी गया है। और आटा देखिए आपने देखा होगा मैंने थोड़ा सा गीला ही लगाया है, मैदा बहुत ज़्यादा यानी कि टाइट जैसा हम रेगुलर आटा लगाते हैं ना रोटियों के लिए, वैसा नहीं लगाया है। अब हम इसके छोटे छोटे पोर्शन कर लेंगे, यानी कि लोइयाँ तोड़ लेंगे। तो हम बना रहे हैं कढ़ाई में, बहुत ज़्यादा बड़े साइज़ के नहीं बना रहे हैं, जिससे कि बड़े बड़े बनाने में काफ़ी टाइम लगता है। आप तवे पर बनाएंगे तो एक एक करके निकलता है और बहुत टाइम टेकिंग होता है। तो आप थोड़े छोटे नान ही बनाइएगा। तो बस मैंने चकला ले लिया है, इसमें थोड़ा सा मैदा डस्ट कीजिए और जो आपने लोई काटी है उसे हल्का सा फ्लैट कर लीजिए, हाथों से थोड़ा सा इसे बढ़ा लीजिए। और जो नान बनता है थोड़ा सा मोटा ही बनता है, थोड़ा मोटा, बहुत ज़्यादा मोटा नहीं बनाएंगे घर पर, जिससे कि वो कच्चा ना रहे और हमें नुकसान भी ना करे। थोड़ी कलौंजी और थोड़ा सा हरा धनिया डाल देंगे। रेस्टोरेंट वाले, ढाबा वाले बिल्कुल इसी तरह बनाते हैं ना, बिल्कुल ऐसा ही लुक आएगा। देखेंगे जब आप, देखिए जैसे ही रोल किया है, रोल करते ही बिल्कुल वही वाला फील आने लगा ना, एकदम रेस्टोरेंट वाला। तो नान वैसे तो टेढ़ा मेढ़ा ही होता है, तो मुझे तो लंबा और टेढ़ा मेढ़ा बनाना ही पसंद है। तो आपको अगर गोल बनाना पसंद है तो आप गोल भी बना सकते हैं। वैसे मैदा होता है, गीला होता है, तो इसे गोल रोल करना थोड़ा सा मुश्किल होता है और जल्दी जल्दी बनाना रहता है, इसलिए इसका शेप से ऐसा कोई टेस्ट से कोई लेना देना नहीं है। तो आपकी जैसी मर्जी वैसा इसका शेप और साइज़ रख सकते हैं।
इसी तरह से हम एक बार भी कम से कम चार पाँच तो बना के रख ही लेते हैं। और देखिए मैंने सारे बना लिए हैं। अब चलते हैं गैस की तरफ। गैस को ऑन करेंगे और एक कढ़ाई है उसे हम उल्टा करके रख देंगे। कोई भी कढ़ाई ले लीजिए, एल्यूमिनियम की, स्टील की, नॉन स्टिक नहीं चलेगी क्योंकि उस पर ये चिपकेगा नहीं। अब देखिए जिस साइड कलौंजी और धनिया नहीं लगा हुआ है उस साइड हम पानी लगाएंगे और कढ़ाई जब अच्छी तरह से गर्म हो जाएगी तब हम इसे चिपकाते जाएंगे। बहुत ही सिंपल सा प्रोसेस है क्योंकि हमने पहले बना के रख लिए थे, बस हमें पानी लगाना है और चिपका देना है। तो जहाँ जहाँ जगह दिखे आप अच्छी तरह से चिपका दीजिए इसे आहिस्ता और बस इसे हाई फ्लेम पर पकने दीजिए। धीरे धीरे कढ़ाई को इधर से उधर मूव करते रहिए जिससे जो आंच है वो ना सारी जगह पे पहुंच पाए। जो बड़ा वाला बर्नर होता है उस पर रखिएगा तो ज़्यादा सही रहेगा क्योंकि जो फ्लेम है यानी आंच है वो पूरी कढ़ाई में हर जगह फैल जाएगी, इवनली जो है डिस्ट्रीब्यूट होगी। अभी ऊपर से जब नान थोड़ा सा सूखने लगेगा यानी बबल्स आने लगेंगे तब हम कढ़ाई को उठा लेंगे और कढ़ाई को उठा करके जैसे हम तवा उल्टा करके बनाते हैं ना घर पे, बिल्कुल वैसे ही इसे हम चारों तरफ से सेकेंगे। जितने भी हमने इसमें नान चिपका रखे हैं उनको देखिए कितना बढ़िया कलर भी आ गया है। तो बस इसी तरह से सेक लेंगे, बहुत जल्दी सेक जाते हैं क्योंकि मैंने इसे मोटा नहीं किया है। इसमें थोड़ा घी या बटर लगा दें तो बहुत ही बढ़िया शाइनिंग आ जाएगी, टेस्ट आ जाएगा और ये सॉफ्ट भी रहेंगे बहुत ही लंबे टाइम तक और स्वाद तो इनका बहुत ज़्यादा बढ़ ही जाता है। तो आपको देखने में ये अभी से ही बहुत ही ज़्यादा बढ़िया लग रहे होंगे। देखिए बिल्कुल थोड़ा सा चाकू लगाते ही निकल आए हैं ये। और दूसरी साइड से भी मैंने आपको दिखाया कि कैसे परफेक्टली पके हैं, जैसे tandoor में नान पकता है ना, देखिए बिल्कुल वही वाला टेक्सचर आया है और ये बिल्कुल कच्चे नहीं हैं। तो आप इन्हें पनीर, छोले, किसी भी डिश के साथ में एंजॉय कर सकते हैं दोस्तों। इसी तरह से सारे नान बनाएं। मुझे उम्मीद है आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा।